कहानी की शुरुआत एक राक्षसी होटल को दिखाने से होती है। इसकी 125वीं वर्षगांठ आज है। पहले इस होटल पर सिर्फ राक्षसों का राज था, लेकिन आज इस होटल में कुछ इंसान भी आ सकते थे, क्योंकि यह होटल ड्रैकुला का था और ड्रैकुला की बेटी की शादी जॉनी नाम के इंसान से हुई थी। उनका एक बेटा भी है और आज उनकी 125वीं सालगिरह पर ड्रैकुला चाहते हैं कि वह अपने सारे काम से रिटायरमेंट ले लें और इस होटल का नाम अपनी बेटी मेविस के पति जॉनी के नाम पर रखें। वह यह सब अपनी पत्नी से चर्चा कर रहा था, जिसे मेविस सुनता है। यह सुनकर माविस बहुत खुश हुआ। वह जॉनी को सब कुछ बताती है और उसे चुप रहने और उसके आश्चर्य को खराब न करने के लिए कहती है। जॉनी होटल से ज्यादा खुश था, क्योंकि ड्रैकुला उसके परिवार का हिस्सा बन रहा था। अब तक ड्रैकुला ने उसे अपने परिवार का हिस्सा नहीं माना था, क्योंकि वह एक इंसान था। जॉनी ने अपने होटल के लिए भी बहुत कुछ किया था, लेकिन ड्रैकुला ने सोचा कि जॉनी इस होटल के लिए जो कुछ भी करेगा वह बेकार है। आज भी पार्टी की सारी व्यवस्था जॉनी ने की थी और ड्रैकुला की सोच के मुताबिक सब कुछ गलत हो रहा था। उनकी पार्टी खत्म होने वाली थी। ड्रैकुला अचानक कहता है कि सब कुछ रुक जाता है, सभी को मुक्त कर देता है और फिर पूरी पार्टी ठीक कर देता है। पार्टी अभी शुरू नहीं हुई थी और मेविस ने जॉनी से कहा कि वह पार्टी तक अपना सारा उत्साह अपने तक ही सीमित रखे। वह ड्रैकुला के पास जाता है और कहता है, धन्यवाद ड्रैकुला, मैं आज बहुत खुश हूं। आपने मुझे अपने परिवार का हिस्सा बना लिया है। जब आप मुझे यह होटल देंगे तो आप देखेंगे कि मैं इस होटल का क्या हाल करूंगा। जैसे ही जॉनी बताता है कि वह होटल में क्या बदलाव करेगा, ड्रैकुला को पता चलता है कि उसका होटल नष्ट होने वाला है और अब वह अपना फैसला बदल देता है और जॉनी कहता है, क्षमा करें, मैं यह होटल आपको नहीं दे सकता, क्योंकि राक्षसों के कानून के अनुसार मैं इस होटल का नाम केवल एक राक्षस के नाम पर ही रख सकता हूं। यह सुनकर जॉनी को बहुत दुख हुआ। पार्टी अब शुरू हो चुकी थी और हर कोई घोषणा का इंतजार कर रहा था। ड्रैकुला ने अपना फैसला बदल दिया और कहा कि अब हम इस होटल को एक नया रूप देने जा रहे हैं। यह सुनकर ड्रैकुला की पत्नी हैरान रह गई और मेविस पागल होने वाला था और जॉनी को बस इस बात की चिंता थी कि वह एक राक्षस क्यों नहीं पैदा हुआ। उसके बगल में बैठा वैज्ञानिक कहता है, यह चिंता की बात नहीं है, मैं तुम्हें राक्षस बना सकता हूं। वह जॉनी को अपनी प्रयोगशाला में ले जाता है और उसे एक किरण मशीन दिखाता है जिसकी मदद से वह किसी भी इंसान को राक्षस और राक्षस को इंसान में बदल सकता है। उसने इसका परीक्षण एक छोटे चूहे पर किया जो जॉनी की आंखों के सामने राक्षस बन गया था। जॉनी इसे आजमाने के लिए बहुत उत्साहित था। अब जैसे ही किरणें जॉनी पर पड़ीं तो पहले तो कुछ नहीं हुआ, लेकिन फिर अचानक सब कुछ बदलने लगा। उसके हाथ, पैर, उसके नाखून, उसके दांत, सब कुछ बड़ा होने लगा। उसके पास मूंछें थीं और वह मूंछों के साथ डायनासोर बन गया था। इधर जॉनी अपनी पत्नी और बेटी से मुंह छुपा रहा था, क्योंकि उसके पास उन दोनों को देने का कोई औचित्य नहीं था। तभी जॉनी बहुत खुश होकर ड्रैकुला के सामने आता है और कहता है, देखो ड्रैकुला, मैं राक्षस बन गया हूं। अब आप मुझे अपने परिवार का हिस्सा मान सकते हैं। अब इस होटल का नाम मेरे नाम पर रखा जा सकता है।
यह देखकर ड्रैकुला हैरान रह गया। अब क्योंकि जॉनी के राक्षस बनने के पीछे की वजह ड्रैकुला के शब्द हैं। अगर मैमस को इस बारे में पता चला तो वह अपने पिता से कभी बात नहीं करेगी। इस डर से ड्रैकुला जॉनी को वापस इंसान में बदलने के लिए उसी रे गन का उपयोग करता है। जॉनी आगे दौड़ता है और ड्रैकुला उसके पीछे उसे इंसान बनाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन उसके कई शॉट छूट गए हैं और इसमें उसने एक बार क्या किया, वह एक दीवार से टकरा गया और ड्रैकुला आसमान से गिरकर इंसान बन गया। उसके हाथ से रे गन छूट गई और पानी में गिर गया। रे गन टूट जाती है और वहां का सारा पानी जादुई हो जाता है। इस होटल में आने वाले सभी मेहमानों को यही लगता है कि यह पानी नहीं बल्कि जूस है। वे सारा पानी पी जाते हैं और सारे राक्षस भी इंसान बन जाते हैं। सब कुछ गड़बड़ हो गया था, सब कुछ ठीक करना था, लेकिन यह केवल किरण बंदूक की मदद से किया जा सकता था। ड्रैकुला पत्थर वापस लाने की कोशिश करता है, लेकिन वह पत्थर वापस नहीं ला पाता। वैज्ञानिकों का कहना है कि अब इस पत्थर को पाने के लिए आपको बहुत दूर जाना होगा। इस पत्थर को पाने के लिए आपको बर्फीले पहाड़ों को पार करना होगा, आपको समुद्र को पार करना होगा। ड्रैकुला सब कुछ ठीक करना चाहती है, इसलिए वह सभी खतरों को पार करने के लिए तैयार है। वह अपने सभी दोस्तों से कहती है कि उसकी बेटी को इस गड़बड़ी के बारे में कुछ भी पता नहीं चलना चाहिए। वे एक ड्रैकुला विमान में सवार होते हैं जो बहुत टूटा हुआ और पुराना था। ड्रैकुला को उनमें सफर करने में कोई परेशानी नहीं होती थी, लेकिन अब जब ड्रैकुला इंसान बन चुका था तो उसे अपने ही हवाई जहाज में बैठते वक्त बहुत डर लगता था, जबकि जॉनी ऐसे बैठा था जैसे उसे कोई परवाह ही न हो। जब मेविस को होटल में कहीं भी अपने पिता और पति दिखाई नहीं देते तो वह अपने पिता के कमरे में पहुंचती है, जहां उसे वही पत्र मिलता है जिसमें लिखा था कि ड्रैकुला अपनी बेटी का नाम जॉनी रख रही है। यह देखने के बाद जैसे ही वह बाहर आई तो उसने और उसकी मां ने सभी राक्षसों को देखा जो अब इंसान बन गए हैं। इधर जॉनी और ड्रैकुला दोनों अपने टूटे हुए विमान से दक्षिण अमेरिका पहुंचते हैं। ड्रैकुला पहली बार सूरज देख रहा था। वह ताबूत में छिप जाता है। उसे लगा कि यदि वह सूर्य को देखेगा तो जल जाएगा। ड्रैकुला का कहना है कि अब वह इंसान बन गया है। जब जॉनी उसे यह याद दिलाता है तो वह सूरज को बहुत करीब से देखता है। उसकी आंखों में जलन होने लगी तो उसे पता ही नहीं चला कि वह कब सड़क के बीच में पहुंच गया। उसका एक्सीडेंट होने ही वाला था कि जॉनी उसे पहचान लेता है, लेकिन उसकी वजह से बाकी कारों का बहुत बुरा एक्सीडेंट हो जाता है, जिसकी खबरें टीवी पर भी आती रहती हैं। और इस समाचार को देखने के बाद मेविस और उसकी मां को पता चला कि ड्रैकुला कहाँ है। उन्हें अपने गंतव्य तक पहुंचने के लिए पहले एक बड़े जंगल और फिर बर्फीले पहाड़ों को पार करना पड़ा। वे रास्ते में थे। जॉनी तो सफर का खूब आनंद ले रहे थे, लेकिन ड्रैकुला की हालत काफी खराब हो गई थी। थकान और प्यास से उसका बुरा हाल था, लेकिन फिर भी उसे बहुत यात्रा करनी पड़ी। रास्ते में जैसे ही उसे कोई तालाब दिखता है तो वह उसमें कूद जाता है। उसे नहीं पता था कि यहां इतनी खतरनाक मछली होगी जो उसे काट लेगी।
जब मेविस और उसकी मां को सब कुछ पता चल जाता है तो वह वैज्ञानिक के कमरे में जाती है, जहां उनका सामना सबसे पहले उसी राक्षस से होता है जिस पर पहला प्रयोग किया गया था। ये दोनों बहादुरी से उससे लड़ते हैं और उसे एक सुरंग में बंद कर देते हैं। और अब जब उन्हें पूरे खेल के बारे में पता चल गया था तो उन्हें यह भी पता चल गया था कि ड्रैकुला और जॉनी कहाँ थे, इसलिए उन्हें बचाने या लेने के लिए वह सभी मानव निर्मित राक्षसों के साथ निकलती है और उसी जंगल में पहुंचती है जहां जॉनी और ड्रैकुला हो सकते हैं। इस हवाई जहाज से वे अपना पैराशूट निकालते हैं और जंगल में उतर जाते हैं। जॉनी बहुत तेजी से आगे आए, लेकिन ड्रैकुला अपने कंपास में देखता है कि जॉनी ने गलत रास्ता चुन लिया है। जॉनी पहाड़ की चोटी पर था। ड्रैकुला उसे तुरंत वहां से नीचे उतरने के लिए कहता है और इस तरह वे गिर जाते हैं। वे मर सकते थे, लेकिन अचानक जॉनी को पता चला कि वह उड़ सकता है। वह उड़ते समय ड्रैकुला को बचाता है। वे उड़ने का सुख भोगते हैं। जॉनी ने ड्रैकुला को अपनी पीठ पर बैठा लिया था। वे बहुत यात्रा करते हैं और फिर रात में एक जगह बैठकर आराम करते हैं। दोनों बात कर रहे हैं कि जब ड्रैकुला मार्शमैलो को गर्म करता है तो वह जल जाता है। ड्रैकुला ने इसे फेंक दिया। इस पर जॉनी कहते हैं, आप हमेशा नेगेटिव क्यों दिखते हैं? वह मार्शमैलोज को तोड़ता है और उसके अंदर का सफेद और स्वादिष्ट हिस्सा खाता है और कहता है कि जब तक आप दूसरों की अच्छाई नहीं देखेंगे तब तक आपको पता नहीं चलेगा कि दूसरों की अच्छाई क्या है। ड्रैकुला भी सोच में पड़ जाता है और फिर ड्रैकुला की पत्नी अपने गैजेट्स की शक्ति का उपयोग करके पता लगा लेती है कि वे कहाँ हैं और उन तक पहुंच जाती है। ये लोग उनकी मदद के लिए आए थे और इस बातचीत में जॉनी को पता चलता है कि ड्रैकुला ने जॉनी से झूठ बोला था कि वह अपना होटल किसी इंसान को नहीं दे सकता और इसी झूठ के कारण वह राक्षस बन गया था। इन सब बातों ने जॉनी को गुस्से से पागल कर दिया था। उसका गुस्सा उसे और भी बड़ा और खतरनाक राक्षस बना रहा था। वह गुस्से में वहां से चला जाता है। माविस उसे रोकने के लिए उसके पीछे जाता है। इधर ड्रैकुला और उसकी पत्नी दोनों उस क्रिस्टल को ढूंढने गए थे जिसका इस्तेमाल सब कुछ ठीक करने के लिए किया जा सकता था। आखिरकार पूरी टीम उस गुफा तक पहुंच गई जहां क्रिस्टल मिलना था। इधर जॉनी का गुस्सा कम होने का नाम नहीं ले रहा था। उसका गुस्सा उसे पागल बना देता है। जॉनी को यह भी याद नहीं कि माविस उसकी पत्नी है। वह मेविस पर भी हमला करता है, जबकि मेविस की मां उसे बुलाती है और कहती है कि किसी भी तरह जॉनी को यहां ले आओ। उसने माविस को लोकेशन भी भेजी थी। मेविस के लिए यह मुश्किल था, लेकिन मेविस अपने दिमाग का इस्तेमाल करते हुए, यानी कोई उसके गुस्से को जाल की तरह इस्तेमाल करता है, वह उससे नाराज हो जाती है और खुद आगे बढ़ जाती है। ऐसे में जॉनी उनका पीछा करने लगा। यह गुफा बहुत ही अजीब थी। इस गुफा में हर कोई उस पत्थर की तलाश में था जो अभी तक किसी को नहीं मिला था। माविस भी अंततः जॉनी के साथ यहां आता है, लेकिन जॉनी का आकार बड़ा होने के कारण वह गुफा के अंदर नहीं जा सका और मेविस अपने पिता से मिलती है। वह उससे कहती है, तुम्हें झूठ क्यों बोलना पड़ा?
यहां ड्रैकुला के पास कोई जवाब नहीं था। वह अपनी बेटी से माफी मांगता है। उधर जॉनी ने गुस्से में आकर इस गुफा को तोड़ना शुरू कर दिया। एक बार जब जॉनी उस गुफा में पहुंच जाता है तो माविस को अंततः वह पत्थर मिल जाता है जिसकी उसे जरूरत थी। माविस तुरंत उस पत्थर को रे मशीन पर रख देता है ताकि वह जॉनी को ठीक कर सके, लेकिन गुस्से में जॉनी को दोबारा इंसान बनाना संभव नहीं था। सुबह का समय था और इस गुफा में बहुत धूप थी। सूरज ड्रैकुला को जला देता है। इस परेशानी में माविस अपना काम पूरा नहीं कर पाई और फिर सभी मानव आकार के राक्षस उसकी मदद करते हैं। मेविस ने फिर से अपने पति को रे मशीन से मारा, लेकिन इस बार भी यह हमला काम नहीं आया। तभी अचानक जॉनी ड्रैकुला को उठा लेता है और ड्रैकुला उससे कहता है, मुझे माफ कर दो जॉनी, मैंने आपको गलत समझा, आप बहुत अच्छी, अब मैं तुम्हें अपने परिवार का हिस्सा मानने लगा हूं। इतना कहते ही जॉनी का गुस्सा शांत हो गया और अब जब माविस ने उस पर रे गण से वार किया तो वह फिर से इंसान बन गया। सब कुछ सामान्य हो गया। सभी मानव आकार के राक्षस फिर से राक्षस बन गए थे। अंततः ड्रैकुला फिर से मानव बन गया। सब कुछ सामान्य हो गया। आखिरकार वे अपने होटल जा रहे थे, लेकिन जब वे होटल जाते हैं तो क्या देखते हैं? उन्होंने जो पहला छोटा राक्षस बनाया था वह अब इतना बड़ा हो गया है कि उसने पूरे होटल को नष्ट कर दिया है। वे किरण मशीन का उपयोग करके राक्षस को नियंत्रित करते हैं। जब ड्रैकुला बहुत दुखी हुआ तो जॉनी ने उससे कहा, चिंता मत करो, मैं यह होटल फिर से बनाऊंगा, बिल्कुल वैसा ही जैसा आप चाहते हैं। यहां ड्रैकुला ने उसे टोकते हुए कहा कि अब यह होटल आपका है, आप इसे बिल्कुल वैसा ही बनाएं जैसा आप चाहते हैं। यह सुनकर जॉनी बहुत खुश हो जाता है। दृश्य काट दिया गया है और हमें एक साल बाद का दृश्य दिखाया गया है, जहां होटल ट्रांसिल्वेनिया फिर से तैयार है। इसे जॉनी ने तैयार किया है। जॉनी बहुत खुश है, जिसके साथ कहानी खत्म होती है। देखने के लिए धन्यवाद। होती है। देखने के लिए धन्यवाद।